पुलिस ने इजिएस आईएस टी टीचर्स पर लाठी चार्ज किया जिसमें एक टीचर के सिर पर भी चोट लगी पुलिस के सिविल वर्दी में एक जवान ने टीचर के सिर पर लाठी मारे और टीचर के सिर से खून निकल ले लगा जी हाँ बटिंडा में यह टीचर अपनी मांग को लेकर धर्ना प्रदर्शन कर रहे थे और बटिंडा मांसा हाईवे पर जाम लगाने के लिए जा रहे थे पुलिस ने आगे जाने से रोका इस दोरान पुलिस और टीचरों में जबरदस धक्का मुक्की भी हुई बटिंडा में SGS IST टीचर पिछले 13 वर्षों से सरकार के खिलाफ रोज प्रदर्शन कर रहे हैं इनकी मांग है कि सरकार ही ने दुसरे टीचरों की तरह रेगुलर करे और इसलिए सरकार ने इन से ETT करवाई हो और पिर उन्हें ठेके पर रखा पिछले लंबे समय से है टीचर रेगुलर नोकरी की मांग करे हैं जिसके लिए इनके प्रदर्शन में तीन जाने भी चली गई हैं मगर सरकार पर कोई असर नहीं हो रहा टीचर यूनियन की प्रदान गगन कोर का कहना है कि अगर सरकार ने उनकी मांग को पूरा नहीं किया तो आने वाले समय में प्रदर्शन को और तेज़ करेंगे करेंगे अज़े तक सरकार जड़ी है कि साड़िया मंगा मनन तो कोरा नकार कर रही है साड़ी पेंशीद केर्मजीद को टैंकी थे साड़ा वीर जिला सेंग जड़ा मर्नवर्ती बढ़िंडे शीद होया साड़ी मैंने जूथ जड़ी चोदा मिन्या दी वो ठिंडे शाद देगी ये परशाशन ठिंडा दी कलती कार्ण आज भी जड़ा बहुत पारी साड़े ते लाठी चार्ज होया है पिछले दो दिना दे वेच्चे आसी पट्रोल भी अपने आपके पायाग भी लोंडी कोशिश कीती अलान किता सी आतम दादा जिए उस्तो बाद मैं खोद सलफास खान दे भी कोशिश कीती परा सरकार ने जड़ा हैगा सरकार ने कोई साड़े प्रतिवधी अरवया नहीं अक्तियार कीता आज थोड़े सामने होया है पकैरा दा लाठी चार्ज है एनना ने सीवल वर्दी अले गुंदे बनाए हो इसी ओना गुंदिया तो सनू पटवाया सीवल वर्दी अले ने आज आ टीवी न्यूस के लिए भटिंडा से कुनाल बंसल की रिपोर्ट